हम जिस एक्ट्रेस की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं ग्रेसी सिंह हैं। ग्रेसी ने लगान और मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी सफल फिल्मों में काम किया और बॉलीवुड में पहचान बनाई। हालाँकि फिल्मों में ग्रेसी सिंह का करियर ज़्यादा नहीं चला। फिर वे चार साल पहले टेलीविजन पर लौटी लेकिन अपना स्टारडम बरकरार नहीं रख पाई। अब जब फैंस सोशल मीडिया पर उनकी झलक देखते हैं तो उन्हें विश्वास करना मुश्किल हो जाता है कि यह वही चुलबुली लड़की है जिसने कई साल पहले उनका दिल जीता था। ग्रेसी सिंह का जन्म दिल्ली में हुआ था। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत टेलीविजन में की थी। वह उन्नीस सौ सत्तानवे में टेलीविजन सीरियल अमानत में नजर आई थी। कई सालों तक इंडस्ट्री का हिस्सा रहने के बावजूद ग्रेसी सिंह को 2001 में सफलता मिली जब उन्होंने आशुतोष गोवारिकर की लगान में आमिर खान के साथ लीड रोल प्ले किया था। इस फिल्म ने ग्रेसी को रातों रात स्टार बना दिया था। लगान रिलीज होने के बाद ग्रेसी सिंह ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। इसके बाद अभिनेत्री ने हिंदी और तेलुगु में कई सफल फिल्मों में काम किया। मुन्ना भाई एम बी बी एस में संजय दत्त और अरशद वारसी के साथ मुख्य भूमिका निभाने के बाद उन्हें फिर से पहचान मिली। लेकिन ग्रेसी सिंह आमिर खान और संजय दत्त संग ब्लॉकबस्टर फिल्में देने के बाद भी बॉलीवुड में सफल करियर नहीं बना पाई और कई फ्लॉप फिल्मों के बाद उन्होंने इंडस्ट्री ही छोड़ दी। वैसे ग्रेसी सिंह के करियर की सबसे बड़ी गलती के आर के की बॉलीवुड डेब्यू फिल्म देशद्रोही में अभिनय करना था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी और इसने उनके करियर को पूरी तरह से पटरी से उतार दिया था। इंडस्ट्री से दूर होने के बाद 2013 में Gracy Singh Brahma Kumaris world spiritual university में शामिल हुई। अपने एक इंटरव्यू में ग्रेसी सिंह ने कहा कि Brahma Kumari world spiritual university से जुड़ने के बाद उन्हें शांति महसूस हो रही है। ग्रेसी सिंह आखिरी बार साल 2020 में टीवी सीरियल संतोषी माँ सुनाए व्रत कथाएं में नजर आई थी। हालांकि वे सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं और अपनी तस्वीरें शेयर कर अपनी लाइफ के अपडेट्स फैंस को देती रहती हैं।